अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद हन्नान है और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है glycolysis. Glycolysis is the cytoplasmic pathway which break down glucose into three carbon compound and generate energy. Glycolysis ना एक पाथवे है, कहाँ पे हो रहा है? ये साइटोप्लाज्म में हो रहा है सेल के। और इस प्रोसेस में, इस स्टेप में glucose जो है वो टूट के थ्री कार्बन कंपाउंड बन जाता है। और जब ये टूटता है ना तो ATP रिलीज़ होता है, एनर्जी रिलीज़ होती है। जब glucose छः कार्बन कंपाउंड का होता है glucose, वो टूट के थ्री कार्बन कंपाउंड बना लेता है जिसका नाम है पायरुवेट। अब जब वो पायरुवेट बना लेता है तो वो एनर्जी रिलीज़ कराता है, ठीक है। जो ये स्टेप होता है ना glycolysis का, इससे हमें ATP मिलती है, एनर्जी मिलती है, ठीक है। Glycolysis takes place in both aerobic and anaerobic organism and is the first step. मतलब कि मैंने आपको एरोबिक और anaerobic respiration पढ़ाई थी, उसमें मैंने आपको बताया था कि glycolysis जो है ना वो पहला स्टेप होता है, सही है, एरोबिक और anaerobic respiration का। अब anaerobic respiration में पायरुवेट के बाद कुछ और स्टेप्स होते हैं, जबकि एरोबिक में कुछ और स्टेप्स होते हैं glycolysis के बाद। तो glycolysis के ना अब हम ओवरऑल प्रोसेस पे आ जाते हैं कि ओवरऑल प्रोसेस क्या होता है glycolysis का। Glycolysis में ना glucose जो है ना वो छः कार्बन कंपाउंड होता है, तो वो थ्री कार्बन कंपाउंड प्रोड्यूस कराता है। जब वो थ्री कार्बन कंपाउंड प्रोड्यूस कराता है ना तो वो दो कंपाउंड प्रोड्यूस कराता है, जैसे दो पायरुवेट प्रोड्यूस कराएगा, क्योंकि ना कार्बन कहीं नहीं जा रहा, कार्बन हमें मिल रहा है। glucose के पास ना छः कार्बन है तो हमें एंड में ना छः कार्बन ही चाहिए। तो पायरुवेट तीन कार्बन का है लेकिन तो दो पायरुवेट मिलते हैं हमें, जिससे छः कार्बन जो है वो आ, कहीं मतलब लॉस्ट नहीं हो रहा, हमें वापस मिल रहा है, ठीक है। glucose से पायरुवेट बन रहे हैं लेकिन दो मॉलिक्यूल ऑफ पायरुवेट हमें मिलते हैं at the end of glycolysis, ठीक है। ADP से ATP बन जाता है और NAD से, NAD जो होता है ना वो एक कोएंजाइम है, वो NAD positive NADH बना लेता है। NADH ना एंड के जो aerobic respiration के स्टेप्स हैं ना उनमें भी एनर्जी रिलीज़ कराने में हेल्प करता है। तो वो जो जब हम पढ़ेंगे मैं आपको बताऊंगा NADH कैसे ATP प्रोड्यूस कराने में हेल्प कर रहा है। Glycolysis में NAD पॉजिटिव जो है वो NADH बन जाता है, ठीक है। जब glucose जो है ना वो पायरुवेट बन रहा होता है तो हमें जो मिलता है ना वो हमें एंड प्रोडक्ट जो मिलते हैं वो हमें मिलते हैं दो ATP के मॉलिक्यूल और दो NADH के मॉलिक्यूल, ठीक है। ये थी अभी ओवरव्यू। अब हम आते हैं स्टेप्स और एंजाइम्स पे कि एंजाइम्स कौन कौन से पार्ट लेते हैं glycolysis में।
अब हम आते हैं glycolysis के एंजाइम्स पर। अब glycolysis के जो एंजाइम्स हैं ना वो साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होते हैं। The enzymes that catalyze glycolytic reactions are present outside mitochondria in cytoplasm. अब ये जो glycolysis का टेन स्टेप का metabolic pathway है, दस स्टेप इन्वॉल्व होते हैं पूरे glycolysis के पाथवे में, तो दस एंजाइम्स इन्वॉल्व होते हैं पूरे पाथवे में। तो glycolysis के कितने एंजाइम्स हैं? दस एंजाइम्स हैं, टेन एंजाइम्स हैं। और ये कहाँ पे होते हैं? साइटोप्लाज्म के अंदर होते हैं। अब इन एंजाइम्स की ना एक करेक्टरिस्टिक है, वो करेक्टरिस्टिक ये है कि ये ना कहीं पे भी फॉस्फोराइलेशन हो रही होगी ना, फॉस्फोराइलेशन एक ऐसे स्टेप है, ऐसा रिएक्शन है जिसमें एडिशन ऑफ फॉस्फेट ग्रुप हो रहा होता है। जहाँ पे भी फॉस्फोराइलेशन हो रही है ना तो वहाँ पे वो enzyme magnesium as a cofactor use होता है। सही है, एंजाइम जो है ना वो हेल्प लेता है मैग्नीशियम की एज अ को फैक्टर और वो ना पूरा जो है वो स्टेप करवाता है। तो glycolysis के जो एंजाइम्स हैं वो कहाँ प्रेजेंट है? साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है। कितने एंजाइम्स हैं? टेन एंजाइम्स हैं। और इनकी जो करेक्टरिस्टिक, ज़्यादातर की करेक्टरिस्टिक ये है कि as a magnesium cofactor use करते हैं। सही है, एज अ को फैक्टर मैग्नीशियम को यूज़ करते हैं। अब दस एंजाइम्स के नाम कौन कौन से हैं? पहला है hexokinase, दूसरा है फोस्फोग्लूकोआइसोमरेज, तीसरा है phosphofructokinase, चौथा है एडोलेस, पांचवा है फोस्फोट्रायोज आइसोमरेज, छठा है ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज, सातवां है फॉस्फोग्लिसरेट काइनेज, आठवां है फॉस्फोग्लिसरेट म्यूटेज, नौवां है इनोलेज और दसवां है pyruvate kinase. ये जो पूरे जो दस एंजाइम्स हैं ना ये इन्वॉल्व होते हैं glycolysis के पाथवे में। ये प्रेजेंट कहाँ पे होते हैं? साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होते हैं। और इन आ, सब में से ना बहुतों की एक करेक्टरिस्टिक होती है कि ये ना as a as a cofactor ना मैग्नीशियम को यूज़ करते हैं। ठीक है, अब ना तीन एंजाइम जो है वो इम्पोर्टेंट है। पहला hexokinase, phosphofructokinase और तीसरा pyruvate kinase. ये तीनों एंजाइम्स इंपॉर्टेंट हैं और इन सब एंजाइम्स का मैं पाथवे समझाता हूँ कि पाथवे में कैसे इन्वॉल्व होते हैं, स्टेप बाय स्टेप हम जो है ना वो कवर करेंगे। अब अगली जो वीडियो आ रही होगी ना पार्ट टू glycolysis का, वो आप ज़रूर देखिएगा स्टेप्स आप समझने के लिए। JAZAKALLAH.